Hello friends, welcome to Eminent Academy. तो आज हम देखने वाले हैं कि अगर हम ट्वेल्थ साइंस में PCM यानी कि फिज़िक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करते हैं तो उसके बाद हमारे जो करियर ऑप्शंस है वो कौन से कौन से हैं। यहाँ पे अगर हम PCM ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के माइंड में यही आता है कि इंजीनियरिंग के लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर इंजीनियरिंग के जाने के लिए क्या क्राइटेरिया होता है कि आपको जेई एंट्रेंस की जो एग्ज़ाम होती है वो क्रैक करनी होती है। ये एग्ज़ाम होने के बाद आपको इंजीनियरिंग के लिए एडमिशन मिल सकता है। अभी यहाँ पे देखो इंजीनियरिंग कौन से कौन से फील्ड में आप कर सकते हो। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए जा, जा सकते हो, सिविल इंजीनियरिंग के लिए जा सकते हो, मैकेनिकल इंजीनियर, IT यानी कि software engineer, computer, robotics, sound engineering, ये अलग-अलग फील्ड है इंजीनियरिंग की जिसमें आप जा सकते हो। बट अभी हम देख सकते हैं कि ये जो IT field है यानी कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर, उसके लिए बहुत ज़्यादा स्कोप है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हम कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशंस के थ्रू कर रहे हैं, सारी चीज़ों का अभी डिजिटलाइजेशन हो गया है। इवन हम यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि हम जो बिज़नेस है वो भी ऐप्स के थ्रू चलाते हैं। आज की तारीख में ये जो IT engineering है वो करेंगे आप तो उसके लिए बहुत ज़्यादा स्कोप रहेगा। यहाँ पे इस फील्ड में यानी कि IT के फील्ड में भी आपको अच्छी खासी सैलरी मिल सकती है। इसके बाद हम देखने वाले हैं कि नेक्स्ट करियर ऑप्शन हमारे लिए क्या है अगर हम PCM सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हैं ट्वेल्थ के लिए। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो बीटेक है, बीटेक का जो कोर्स है वो भी हम कर सकते हैं। ये फोर ईयर का कोर्स होता है। बीटेक के बाद हम एमटेक ये भी कर सकते हैं। एमटेक के लिए two to three years required होते हैं। वो डिपेंड होता है कॉलेज के ऊपर, कुछ कॉलेजेस में टू इयर्स लगते हैं, कुछ कॉलेजेस में थ्री इयर्स लगते हैं। उसके बाद में आप पीएचडी भी कर सकते हो यानी कि हायर एजुकेशन ले सकते हो। इसके लिए टू थ्री इयर्स का ये कोर्स होता है। अभी ट्वेल्थ साइंस में आपको सिक्सटी परसेंट इतने मार्क्स कम से कम होना ज़रूरी है और आपका ये जो इंग्लिश ये एक कंपलसरी लैंग्वेज होनी चाहिए, ये इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और इसके लिए करियर अपॉर्चुनिटीज़ देखते हैं। बीटेक अगर आप करेंगे तो आप टेक कंपनीज़ में जॉब पा सकते हैं, ऑटोमोबाइल कंपनीज़ में भी आपको अच्छी खासी जॉब मिल सकती है, या टीचिंग फील्ड में तो आप जा ही सकते हो। अभी नेक्स्ट करियर ऑप्शन हम देखने वाले हैं, अगर आप PCM ये सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हो तो, तो वो है आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर के लिए आपको एलिजिबिलिटी क्या चाहिए तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आपको मिनिमम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए और ये जो बी आर्क यानी कि बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर ये जो कोर्स है ये फाइव ईयर का कोर्स है। अगर आप इसमें मास्टर डिग्री करना चाहते हो यानी कि एम आर्क करना चाहते हो तो ये प्लस टू इयर्स का कोर्स है, यानी कि बैचलर के five years plus two years. तो इस तरह से आप ये कोर्स कर सकते हो।
हम अभी देख सकते हैं कि आर्किटेक्चर ये तो हर एक फील्ड में लगता है। कहीं पे भी अगर मान के चलो कि हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर डिज़ाइनर्स की ज़रूरत होती है, कमर्शियल एरियाज़ में भी आर्किटेक्चर्स की ज़रूरत होती है, हाउसेस बनवाने हैं, ऑफिसेज बनवाना है, रेस्टोरेंट्स बनाने हैं, तो ये सारे के सारे फील्ड्स में आर्किटेक्चर की ज़रूरत होती है। यहाँ पे अब यहाँ पे आपको काम क्या करना होता है तो plannings of a projects, design making, ये सब काम आपको आर्किटेक्चर के फील्ड में करना पड़ता है। आर्किटेक्चर ये एक बहुत ही अच्छी फील्ड है। इसके करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या है वो हम देखते हैं। इसमें आप काम क्या कर सकते हो तो आप बन सकते हो आर्किटेक्चर डिज़ाइनर, इंटीरियर डिज़ाइनर भी बन सकते हो, नोवेल आर्किटेक्ट्स भी बन सकते हो, लैंडस्केप आर्किटेक्ट्स को भी आजकल बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो ये सारे आपके लिए करियर अपॉर्चुनिटीज़ है। और इनके लिए यानी कि आर्किटेक्ट के लिए मिनिमम सैलरी जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर मिनिमम ये सैलरी सेवन टू एट लैक्स में होती है पर मंथ के लिए। तो आप सोच सकते हो कि ये जो आर्किटेक्चर है ये एक बहुत ही बेस्ट करियर ऑप्शन है। अगर यहाँ पर हम बात करते हैं कि आर्किटेक्चर के लिए कौन से कौन सी इंस्टीट्यूट अवेलेबल है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Rajiv Gandhi academy, Bombay flying club, Indira Gandhi Rashtriya Udan academy, ये कई फेमस इंस्टीट्यूट्स है जहाँ से आप अपना आर्किटेक्चर कर सकते हो। अभी यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये अगर हम ट्वेल्थ के लिए PCM ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करते हैं तो उसके बाद अगर आपको इंजीनियरिंग नहीं करना है, बीटेक नहीं करना है तो और भी कई करियर ऑप्शन है, जैसे कि हम बीएससी, बीएससी ये थ्री इयर्स का कोर्स होता है। यहाँ पे बीएससी ये आपको अच्छा स्कोप है जहाँ पे आप फिज़िक्स में, केमिस्ट्री में या मैथ्स में ये बीएससी डिग्री ले सकते हो। ये थ्री इयर्स का कोर्स होता है। या अगर बीएससी नहीं करनी है तो और भी कई ऑप्शंस है, जैसे कि BCS, bachelor of computer studies and BCA यानी कि बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। ये सारे के सारे कोर्स थ्री इयर्स के हैं। अगर ये यहाँ पे हम देख सकते हैं कि BCS, BCS आपने कर लिया और अगर आपको उसमें मास्टर डिग्री करनी है तो MCS यानी कि master of computer studies and BCA का जो मास्टर डिग्री है वो MCA यानी कि मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। ये, ये जो मास्टर डिग्री है ये ग्रेजुएशन होने के बाद टू साल का कोर्स होता है। तो इस तरह से आप बैचलर एंड मास्टर डिग्री भी पा सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर आपने ये as a career option select कर लिया PCM subject select करने के बाद, तो आपको कंप्यूटर एंड IT field में बहुत अच्छी खासी जॉब लग सकती है। अगर आप अपना करियर कंप्यूटर के फील्ड में बनाना चाहते हो तो आप, आपके पास और क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल है, आप कौन सा काम कर सकते हो। आप सॉफ्टवेयर डेवलपर बन सकते हो, आप वेब डिज़ाइनर बन सकते हो, आप डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेशन का काम कर सकते हो, सॉफ्टवेयर कंसल्टेंट बन सकते हो, सिस्टम एनालिटिक्स में जा सकते हो, टेक्निकल राइटर बन सकते हो। और ये यहाँ पर कंप्यूटर के फील्ड में अगर जाओगे तो आपकी सैलरी मिनिमम मैक्सिमम आप सोच भी नहीं सकते वहाँ तक जा सकती है। और यहाँ पे आप अपना खुद का बिजनेस भी चला सकते हो। हम देख सकते हैं कि ट्वेल्थ साइंस के लिए अगर आप PCM ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट कर सकते हो तो यहाँ पे और भी कई इंटरेस्टिंग फील्ड्स है जहाँ पे आप काम कर सकते हो, जैसे कि फिल्म एंड टेलीविज़न का जो डिप्लोमा होता है वो डिप्लोमा कर कर आप उसी फील्ड में जॉब कर सकते हो। जैसे कि फिल्म एडिटिंग का जॉब होता है, फिल्म प्रोसेसिंग का जॉब आपको मिल सकता है, job in film production and TV channels यहाँ पे भी आप काम कर सकते हो, सिनेमा सिनेमेटोग्राफी का भी आप काम कर सकते हो, या फिर अगर आपने बीएससी कर लिया तो बीएससी आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स ये किन्हीं भी सब्जेक्ट्स में कर सकते हो। बीएससी के बाद आप एमएससी यानी कि मास्टर डिग्री भी कर सकते हो। ये टू इयर्स का कोर्स होता है, बीएससी थ्री इयर्स का होता है एंड एमएससी का कोर्स टू इयर्स का होता है। एमएससी के बाद आप एमफिल भी कर सकते हो, यानी कि ये और हायर डिग्री है। और इसके बाद आप टीचिंग फील्ड में भी जा सकते हो, टीचिंग फील्ड में भी अच्छी खासी जॉब आपको मिलती है। यहाँ पे आपको और भी कई करियर ऑप्शंस हैं, जैसे कि अगर आप कोई भी फील्ड से ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हो तो उसके बाद आप एमपीएससी, यूपीएससी की एग्ज़ाम दे सकते हो, आप आईएएस ऑफिसर बन सकते हो। आईएएस की एग्ज़ाम देने के बाद आपको रेलवे में जॉब मिल सकता है, पब्लिक सेक्टर कंपनीज़ में भी आपको जॉब मिल सकती है, यहाँ पे भी आपको बहुत अच्छी सैलरी मिलती है। और एक हम इंटरेस्टिंग फील्ड के बारे में बात करते हैं, जो आप ट्वेल्थ साइंस में PCM ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करते हो तो आप कमर्शियल पायलट का भी जॉब पा सकते हो। इसके लिए आपको करना क्या होता है कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद एनडीए की भी एग्ज़ाम होती है, नेशनल डिफेंस एकेडमी की एग्ज़ाम होती है। ये ये एग्ज़ाम है, ये आप ट्वेल्थ के बाद भी दे सकते हो या ग्रेजुएशन के बाद भी दे सकते हो। अगर आपने ये एग्ज़ाम क्रैक कर ली तो आप आर्मी, नेवी या एयरफोर्स, इसमें से कोई भी एक फील्ड चूज़ करके उसमें आप जा सकते हो। यहाँ पे आपको काम क्या करने होते हैं तो cargo pilot, corporate and business aviation का काम आपको करना होता है। और यहाँ पे आपको जो सैलरी है वो वो मिनिमम सेवेंटी थाउजेंड से लेकर maximum seven to eight lakh तक आप सैलरी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये वीडियो में देख लिया कि अगर हमने ट्वेल्थ साइंस में PCM ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिलेक्ट कर लिया है तो कितने वैरायटी ऑफ फील्ड में हम अपना जॉब पा सकते हो। यहाँ पे आपको सैलरी भी अच्छी मिलती है। तो PCM ये आप अगर सब्जेक्ट सिलेक्ट करते हो तो आप बहुत ही बेहतरीन जॉब पाते हो। So best wishes for your best career.